Hi viewers, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हम Mini Bread Pakoda बनाना सीखेंगे। बारिशों के मौसम में ये पकोड़े बहुत ही मज़े के लगते हैं। तो चलिए देखते हैं इसको बनाते कैसे हैं। यहाँ पे हमने तीन छोटे साइज़ के आलू को बॉईल कर लिया है। इसको हम ग्रेट कर लेंगे। आप चाहो तो इसको मैश भी कर सकते हो। यहाँ पे मैंने एक पैन में थोड़ा सा तेल ले लिया है। दो से तीन टेबलस्पून के करीब तेल ले लिया है। इसमें हम एक टीस्पून साबुत ज़ीरा को तेल में चटकने देंगे। इसमें हम बारीक कटी हुई अदरक और मिर्चियों को डालकर इसको सौते कर लेंगे कुछ सेकंड्स के लिए। इसमें हम कुछ मसाले ऐड कर लेंगे। नमक, हल्दी पाउडर, ज़ीरा पाउडर और धनिया पाउडर को डालकर कुछ सेकंड्स के लिए इसको हम सौटे कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें आलू ऐड कर लेंगे जो हमने ग्रेट कर लिया था। इसको इसमें अच्छी तरह से मैश करके इसको मिक्स कर लेंगे। अभी हम इसमें Amchur Powder डाल देंगे और थोड़ा सा Kasturi Methi डाल दिया मैंने इसमें। इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और लास्ट में इसके ऊपर हम बारीक कटी हुई धनिया डालकर इसको भी मिक्स करके इसको ठंडा होने देंगे। यहाँ पे हमने दो ब्रेड के स्लाइसेस ले लिया है। इसके हम साइड्स को निकाल देंगे। इसको हम खोल कर इसके ऊपर टमाटो सॉस लगा देंगे। मैंने यहाँ पे hot and sweet tomato sauce use कर लिया है। इसके ऊपर हम ग्रीन चटनी को लगा देंगे। आप जो सैंडविच इस पे लगाते हो या पकोड़े के साथ खाते हो वो आप लगा सकते हो इसके ऊपर। इसके ऊपर हम थोड़ा सा आलू का फिलिंग स्प्रेड कर लेंगे। इसके बाद इसके ऊपर एक चीज़ का स्लाइस डाल देंगे और इसको हम बंद कर देंगे। इसके ऊपर हम टूथपिक्स को ऐसे अरेंज कर लेंगे। इसको हम काट लेंगे। बिल्कुल इसी तरह से आपको सारे तैयार कर लेने हैं। इसके बैटर को बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक कप बेसन का आटा ले लिया है। इसमें हम एक टेबलस्पून चावल का आटा डाल देंगे। इसमें जाएगा थोड़ा सा Baking Powder, नमक स्वाद अनुसार, कुछ मसाले ऐड कर लिए मैंने यहाँ पे इसमें। इसमें थोड़ा पानी डालकर इसका एक घोल बना लेना है, ना ही ज़्यादा थिक ना ही ज़्यादा पतला। इसमें हम थोड़े से चिल्ली फ्लेक्स और बारीक कटी हुई धनिया डालकर इसको फिर से मिक्स कर लेंगे। ये मैं भूल गई थी डालने के लिए। इसको मिक्स करने के बाद हम इसमें हमारे ब्रेड के पकौड़ों को इसमें डुबोकर इसको गरम तेल में फ्राई कर लेंगे। इसको पहली बार हम बस दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लेंगे और इसको निकाल देना है। और दूसरी बार जब भी आपको इसको सर्व करना हो तो आपको बस उससे पहले ही इसको मीडियम हीट पे एक मिनट के लिए फ्राई कर लेना है। तो दो बार आपको इसको फ्राई करना है, एक पहले ही और दूसरे सर्व करने से पहले उसको हम फ्राई करके उसको गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। इसको आप टमाटो सॉस या आप इसको कोई भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हो जो आपको पसंद है। Thank you for watching. Until next time, take care, bye bye.